ऐसे काम करने से यह तेरह चीजें नष्ट हो जाती हैं। जय श्री कृष्ण बंधुओं, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan ki Jeet पर। मित्रों, आज की कहानी बहुत शिक्षाप्रद है। आप सबसे निवेदन है कि आप इस वीडियो की समाप्ति तक बन रहे। कुछ लोगों की यह आदत होती है कि उनको भले ही कुछ फायदा ना हो, पर वे दूसरों का बुरा करने में लगे रहते हैं। ऐसा करने में उन्हें जाने क्या आनंद मिलता है। वह एक कहावत है, खाया ना पिया लुढ़का दिया। बहुत से लोग तो ऐसा ईर्ष्या बस करते रहते हैं। उन्हें दूसरों का हंसना, बोलना, बतलाना अच्छा नहीं लगता। यदि कोई अपनी योग्यता और मेहनत के बल पर आगे बढ़ रहा है तो दूसरे लोग ईर्ष्या बस उसकी टांगें खींचना में लगे रहते हैं। वे सोचते हैं कि यह आदमी इतने कम समय में इतने आगे कैसे निकल गया। भले ही चाहे उनके पास हर सुख सुविधा हो, स्वयं की अच्छी बिजनेस या नौकरी हो, फिर भी दूसरों की तरक्की से दिन रात जलते रहते हैं। वे लोग अपने सुख से सुखी नहीं होते, अर्थात दूसरों के सुख से दुखी जरूर होते रहते हैं। ऐसे लोगों में आत्मसंतोष की कमी होती है। कई लोग इस प्रकार के भी होते हैं कि ना खाएंगे ना खाने देंगे, ना जिएंगे ना जीने देंगे। दूसरों का विनाश करने में में भले ही उनका अहित क्यों ना हो जाए, पर वे दूसरों को सुखी नहीं देख सकते। ऐसी मानसिकता वाले लोग दिन रात दूसरों की खुशियां देख देख कर घुटते रहते हैं। मित्रों, इस संबंध में मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं। किसी जंगल में एक छोटा सा तालाब था। उस तालाब में बहुत सारे मेंढक रहते थे। उन मेंढकों के बीच एक मेंढक ऐसा भी था जो बड़ा ईर्ष्यालु था। वह हमेशा दूसरों जीवों को देख देख कर उनकी खुशियों से जलता रहता था। उसके इस स्वभाव से दुखी होकर तालाब के अन्य मेंढकों ने संगठित होकर उसे अपने समूह से अलग कर दिया था। अब वह ईर्ष्यालु मेंढक बिल्कुल अकेला रहने लगा। कोई उसे मुंह नहीं लगता था। अकेले अकेले रहते हुए उसे काफी दिन बीत गए, उससे कोई बोलने बतलाने वाला भी नहीं था। एक दिन वह तालाब से बाहर घूमने आया तो उसने देखा कि एक पेड़ की जड़ में एक चूहा अपने परिवार के साथ बड़े आराम से रह रहा है। मेंढक को उसका हंसी खुशी भरा जीवन रास नहीं आया। उसने योजना बनाई कि क्यों ना इस चूहे से झूठ मूठ की दोस्ती कर ली जाए और इसे अपने मित्रता के जाल में फंसाकर इसे मार डालूं, फिर इसके घर पर मेरा अधिकार हो जाएगा, फिर मैं रोजाना यहां आकर खूब मस्ती किया करूंगा। मित्रों, मेंढक ने चूहे के प्रति एक षड्यंत्र बनाकर तैयार किया। एक बात बताओ मित्रों, कहते हैं व्यभिचारिणी स्त्री बनावटी लज्जा दिखलाती है, खारा पानी ठंडा होता है, दमवी मनुष्य विवेकी होता है, जो द्रुत जन मीठे बोलने वाले होते हैं। उस चालक मेंढक ने बड़े मधुर वचनों में चूहे से कहा, हे मित्र, क्या तुम मेरे मित्र बनोगे? मैं बिल्कुल अकेला रहता हूं, मेरा कोई मित्र नहीं है जिससे मैं अपने दुख सुख की बातें कह सकूं। कहते हैं अकेला तो वन में खड़ा वृक्ष भी बुरा लगता है।
मेंढक को अत्यंत दीन अकेला समझकर चूहे को उस पर तरस आ गया। कहने लगा, मित्र, वैसे तो विवाह संबंध और मित्रता एक जाति और एक समान बालों में ही शोभा देती है, परंतु तुम इतना कह रहे हो तो मैं तुम्हें निराश नहीं करूंगा। आज से तुम मुझे अपना मित्र समझो और जो भी सुख दुख की बातें हो मुझे आकर यहां बता दिया करो। चूहे का उत्तर सुनकर मेंढक मन ही मन में बहुत खुश हुआ और उसी दिन से मेंढक रोजाना चूहे से मिलने उसके घर आने जाने लगा। दोनों घंटों बैठकर बहुत सारी बातें किया करते थे। चूहे को मेंढक पर पूरा भरोसा हो चुका था कि वो उसका सच्चा दोस्त है, पर उसे यह नहीं पता था कि विश्वासघात विश्वासघाती ही करता है। जिस पर आपको विश्वास नहीं है, आप उसे इतना निकट ला ही नहीं सकते और न तुम उसे कोई गुप्त बात बताओगे। एक दिन मेंढक ने कहा, मित्र तालाब में रहने वाले अन्य मेंढक हमारी तुम्हारी मित्रता से जलते रहते हैं। बे आए दिन मुझसे लड़ाई झगड़ा करते हैं और मुझे आपसे मिलने से रोकते हैं। तुम एक काम करो, एक बड़ी सी रस्सी ढूंढ कर लाओ और रस्सी का एक सिरा अपने पैर में बांध लो और दूसरा सिरा मैं अपने पैर में बांध लेता हूं। इससे क्या होगा कि तालाब में जब भी कोई मुझ पर संकट होगा मैं तुम्हें बता दिया करूंगा, और यदि कभी तुम पर संकट आ जाए तो तुम मुझे सूचित कर देना। हम दोनों एक दूसरे को सहायता पहुंचा दिया करेंगे। आखिर विपत्ति में एक अच्छा मित्र ही मित्र के काम आता है। मेंढक की बात चूहे को खूब जची। वह भागता हुआ गया और गांव में एक घर से कपड़े की एक रस्सी उठा लाया। उसने रस्सी का एक छोर मेंढक के पैर में बांध दिया और दूसरा छोर अपने पैर में बांध लिया। मेंढक ने देखा कि मूर्ख चूहा हमारे जाल में फंस चुका है। उसने तुरंत तालाब में एक लंबी छलांग लगा दी। मेंढक के तालाब में कूदते ही चूहा भी झटके में तालाब में जा गिरा। पानी में कुछ देर झटपटने के बाद आखिरकार चूहे ने दम तोड़ दिया। चूहा मारने के बाद पानी के ऊपर उतर आने लगा। इधर आकाश में एक चल उड़ रही थी। उसकी नजर जैसे ही पानी पर तैरते चूहे पर पड़ी तो वह एकदम से नीचे आई और चूहा को पंजे में दबाकर आसमान में उड़ गई। चूहे के पैर में बंधी रस्सी से मेंढक भी बना हुआ था। चूहे के साथ लटकता हुआ वह भी चला गया। आकाश में अपने आप को लटकता देख मेंढक आश्चर्य में पड़ गया। वो अभी पानी में था, आसमान में कैसे आ गया? परंतु जब उसने चल को दिखा तो उसे सारा रहस्य समझ में आ गया कि बुरे कर्म का अंजाम बुरा ही होता है। कितना भी चतुर चालाक हो, कभी ना कभी तो मूर्खता कर ही बैठता है। आज मेंढक अपनी मूर्खता पर पछता रहा था, पर क्या करता, चूहे के साथ मेंढक भी चील का भोजन बन गया। जैसी करनी वैसी भरनी मित्रों, एक कहावत है।
कि जो दूसरे को कुआं खोलना है, उनके लिए भी कहीं ना कहीं भाई मिल ही जाती है। यह हमारी मूर्खता ही है कि हमें से कुछ लोग दूसरों को नीचा दिखाकर ऊपर उठने का प्रयास करते हैं। पर ध्यान रहे, औरों को गिरकर उठने वाले कभी-कभी ज्यादा ही ऊपर उठ जाते हैं तो उनके नीचे उतरना संभव हो जाता है। मित्रों, दूसरों को सुख पहुंचकर ही मनुष्य सुखी होता है, गिराकर तो निकम्मे लोग आगे बढ़ते हैं। चाणक्य नीति में लिखा है, दुष्ट स्त्री, मूर्ख मित्र, जवाब देने वाला नौकर और घर में सांप का वास हो तो मृत्यु कभी भी आ सकती है। और अंत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, ऐसा काम करने से यह तेरह चीज नष्ट हो जाती है। नंबर एक, खोटी सलाह से राजा नष्ट हो जाता है। नंबर दो, दूसरों के सन्न संग से संन्यासी नष्ट हो जाता है। नंबर तीन, अधिक लाड़ प्यार से पुत्र, न पढ़ने से ब्राह्मण, कुपुत्र से कुल, दुष्टों के साथ से सीर और प्रेम के अभाव से मित्रता नष्ट हो जाती है। अनीति से समृद्धि नष्ट हो जाती है। विदेश में रहने से स्नेह और रूप के घमंड में चूर समय समय पर देखभाल न करने से, स्त्रियां और ठीक से देखरेख न करने से खेती, परमार से धन और मूर्खता से स्वयं व्यक्ति नष्ट हो जाता है। मित्रों, यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और दूसरे मित्रों में शेयर करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम आपको इसी प्रकार ज्ञानवर्धक वीडियो लेकर आते रहते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।